Hello friends, welcome to Gurukul classes with the exam academy. जैसा आपको पता है कि हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं CURRENT AFFAIRS से रिलेटेड क्वेश्चंस को, और जानते रहिएगा ये हमारा पार्ट फोर है CURRENT AFFAIRS का, और इसमें हम बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। टोटल आज हम यहाँ पे चालीस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो चलिए यहाँ टाइम वेस्ट नहीं करते हुए वन बाई वन एक एक क्वेश्चन को यहाँ पे हम डिस्कस करना शुरू करते हैं। देखिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि नेहरू तिब्बत और चीन पुस्तक के लेखक कौन है। तो ये क्वेश्चन वैसे रिपीट हुआ, अच्छा शुरू के दो से तीन क्वेश्चन रिपीट हुए जो पिछले वीडियो में भी बताए गए, तो चलिए इसको देख लेते हैं फिर भी। देखिए नेहरू तिब्बत और चीन पुस्तक के लेखक कौन है, तो जानते रहिएगा नेहरू पुस्तक, नेहरू तिब्बत और चीन पुस्तक के जो लेखक हैं वो हैं अवतार सिंह भसीन। और अवतार सिंह भसीन देखिए आए हैं ऑप्शन नंबर सी में आए हैं यहाँ पे देखिए, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस देश ने चक्रवात का नाम यास रखा है, तो जानते रहिएगा जिस देश ने चक्रवात का नाम यास रखा है वो है ओमान। ओमान देखिए ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारा बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मोहाली अंतर्राष्ट्रीय मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नया नाम क्या है, तो जानते रहिएगा मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का जो नया नाम है वो है ओलंपियन बलबीर सिंह सीनियर अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम, जो क्या है ऑप्शन नंबर बी में आया है। ऑप्शन नंबर बी में क्या है, ओलंपियन बलबीर सिंह सीनियर अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम, इसलिए हम यहाँ पे बी नंबर को क्लिक कर देंगे। फिर देखिए आ जाएंगे अपने फोर्थ नंबर क्वेश्चन पे। फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत जैव विविधता पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस से सम्मानित किया गया। तो भारत जैव विविधता पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस से सम्मानित किसे किया गया, तो यानी जिन्हें किया गया वो है शाजी एन एम, और शाजी एन एम दिखे हैं ऑप्शन नंबर ए में आए हैं, तो हम यहाँ पे ए नंबर को क्लिक कर देंगे। आपको इतना रखना याद रखना है कि भारत जैव विविधता पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस से जिन्हें सम्मानित किया गया वो शाजी एन एम है, ये याद रखिएगा। फिर देखिए आ जाएंगे अपने फिफ्थ नंबर क्वेश्चन पे। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि हाल ही में इनमें से किसे स्पेन के शीर्ष पुरस्कार प्रिंसेस ऑफ ऑस्ट्रियन अवार्ड दो हज़ार इक्कीस दिया गया। तो ये पुरस्कार किसे दिया गया, तो जानते रहिएगा ये पुरस्कार जो दिया गया वो दिया गया है अमर्त्य कुमार सेन को, और अमर्त्य कुमार सेन दिखे हैं ऑप्शन नंबर बी में आए हैं, तो हमारे यहाँ बी नंबर यहाँ पे हम राइट आंसर कर देंगे। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विश्व तंबाकू निषेध दिवस वर्ल्ड नो टोबैको डे कब मनाया जाता है, तो जानते रहिएगा विश्व तंबाकू निषेध दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है इकतीस मई को, और इकतीस मई देखिए है ऑप्शन नंबर ए में आया है, तो हम यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर कर देंगे। नेक्स्ट नंबर देखिए क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, सेवन नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में छह भारतीय स्थानों को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची अस्थायी सूची में जोड़ा गया है, जिसमें से एक कांचीपुरम के मंदिर है, ये किस नदी के तट पर है। तो जो इसमें कांचीपुरम को जो मंदिर है कह रहे हैं कि ये किस नदी के तट पर स्थित है, तो जानते हैं कि ये जो स्थित है ये है वेगावती नदी, और वेगावती नदी देखिए ऑप्शन नंबर बी में है यहाँ पे, तो हमारा बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि जो कांचीपुरम के मंदिर जो हैं वो वेगावती नदी के किनारे स्थित हैं, ये याद रखना है आपको। फिर देखिए आ जाएंगे अपने एट्थ नंबर क्वेश्चन पे। एट्थ नंबर क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि हाल ही में इनमें से किसे थर्टीन मतलब ये तीसवां सरस्वती सम्मान प्रदान किया गया। तो जानते रहिएगा हाल ही में जिसे तीसवां सरस्वती सम्मान प्रदान किया गया है वो है डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले। और डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले देखिए ऑप्शन नंबर बी में आए हैं, तो हमारे यहाँ बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए नाइन्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बहत्तरवें गणतंत्र दिवस की परेड में इनमें से किस देश की सैन्य टुकड़ी ने परेड में भाग लिया? तो जानते रहिएगा बहत्तरवें गणतंत्र दिवस की परेड में जिस देश की सैन्य टुकड़ी ने परेड में भाग लिया था वो है बांग्लादेश। और बांग्लादेश देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ बी ए में आया है, तो हमारा यहाँ ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे हम टेंथ नंबर क्वेश्चन में। टेंथ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि पुरुष हैंडबॉल विश्व चैंपियनशिप 2021 का खिताब किसने जीता? तो जानते रहिएगा पुरुष हैंडबॉल विश्व चैंपियनशिप 2021 का खिताब जिसने जीता है वो है डेनमार्क। और डेनमार्क देखिए ऑप्शन नंबर यहाँ सी में है, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे इलेवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि स्विस बैडमिंटन ओपन 2021 के महिला एकल का खिताब केरोलिना मारिन ने जीता, वह किस देश की खिलाड़ी हैं? तो जानते रहिएगा, याद रखिए, फिर से क्वेश्चन सुन लीजिए कि स्विस बैडमिंटन ओपन जो जो है स्विट्जरलैंड की जो बैडमिंटन जो जो हुआ है, जो टूर्नामेंट है 2021 में, कह रहे हैं कि ये महिला एकल का खिताब केरोलिना, ये नाम है याद रखिएगा, केरोलिना मारिन ने जीता है। तो कह रहे हैं केरोलिना मारिन जो है ये किस देश की खिलाड़ी हैं? तो जानते रहिएगा ये स्पेन की खिलाड़ी हैं और स्पेन दिखा है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर क्या आ जाएंगे ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो जानते रहिएगा अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है आठ मार्च को, और आठ मार्च दिखा है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, थर्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है, थर्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के किस शहर, भारत के किस शहर को हाल ही में 2020 tree city of the world के रूप में मान्यता मिली है? तो जानते रहिएगा, फिर से एक बार क्वेश्चन को सुन लीजिए। क्वेश्चन कह रहे हैं भारत के किस शहर को हाल ही में 2020 tree city of the world के रूप में मान्यता मिली है? तो वो जो शहर है वो है आपका हैदराबाद, और हैदराबाद देखिए ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि भारत का वह शहर जिसको हाल ही में 2020 tree city of the world के रूप में मान्यता मिली है वो है हैदराबाद। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे फोर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में लक्ष्मण पाई का निधन हो गया, वह हैं, तो वह क्या हैं? तो जो हाल ही में जो लक्ष्मण पाई जो, जो थे वो उनका निधन हो गया, वो क्या है? तो जानते रहिएगा लक्ष्मण पाई जो आए हैं, जानते रहिएगा ये जो हैं ये चित्रकार थे, तो चित्रकार देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ बी में है, तुम्हारा बी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे नेक्स्ट नंबर फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कलीवेली आभूमि को पक्षी अभ्यारण्य बनाने की घोषणा की वह यह वेटलैंड किस राज्य में स्थित है? तो देखिए फिर से सुन लीजिए, कलीवेली आभूमि को पक्षी अभ्यारण्य बनाने की घोषणा की गई है। तो कह रहे हैं वह वेटलैंड किस राज्य में स्थित है? तो जानते हैं कि ये जो वेटलैंड जो स्थित है ये स्थित है आपका तमिलनाडु में, और तमिलनाडु देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे sixteen number, sixteen number question क्या कह रहा है कि बजट में कितने साल के ऊपर के व्यक्तियों को इनकम टैक्स से बाहर रखा गया है? तो जानते रहिएगा बजट में जो, जो आया है क्वेश्चन कह रहा है कि बजट में कितने साल से ऊपर व्यक्ति को इनकम टैक्स से बाहर रखा है, जो एज है वो रखी गई है पचहत्तर साल, और पचहत्तर साल देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारा सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि बजट में पचहत्तर साल से ऊपर व्यक्तियों को इनकम टैक्स से बाहर रखा गया, ये याद रखिएगा। फिर देखिए आ जाएंगे seventeen number question. Seventeen number question क्या कह रहा है कि भारत ने वज्र प्रहार सैन्य अभ्यास के ग्यारहवें संस्करण का आयोजन किसके साथ किया? तो याद रखिएगा भारत ने जिसके साथ वज्र प्रहार सैन्य अभ्यास अभ्यास के ग्यारहवें संस्करण को जो आयोजन किया है वो किया है अमेरिका के साथ, और अमेरिका देखिए है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे एटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है, तो कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है अट्ठाईस फरवरी को, और अट्ठाईस फरवरी देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी में, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे नाइनटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इनमें से किसने इटली के नए प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया है? तो जानते रहिए कि जिन्होंने इटली के नए प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया है वो हैं मारिया द्राघी, और मारियो द्राघी जो आए हैं देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि इटली के नए प्रधानमंत्री के रूप में जिन्होंने पदभार ग्रहण किया है वो कौन है? मारियो द्राघी है, ये याद रखिएगा। फिर देखिए आ जाएंगे ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, भारत में हर वर्ष सेना दिवस मनाया जाता है, तो कब मनाया जाता है? तो जानते रहिएगा भारत में हर वर्ष जो सेना दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है पंद्रह जनवरी को। पंद्रह जनवरी देखिए है ऑप्शन नंबर ए में आया है, तो हमारा ए नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पुस्तक, जो पुस्तक है क्या, by many a happy accident recollection of a life के लेखक हैं, तो कौन है? एक बार फिर से नाम बता देना। देखिए पुस्तक का नाम क्या है, by many a happy accident recollection of a life, इसके लेखक कौन है? तो जानते रहिएगा इसके जो लेखक हैं वो हैं हामिद अंसारी, और हामिद अंसारी देखिए हैं ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। ऐसे भी पूछा जा सकता है कि हामिद अंसारी की कौन सी बुक्स है, उसमें चार ऑप्शन आपको दिए जाएंगे, तो आपको याद रखना है बुक्स, इनका पुस्तक का क्या नाम है, बुक का म, आ, क्या है, by many a happy accident, accident recollections of a life. फिर देखिए आ जाएंगे ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा कि हाल ही में जूकू घाटी चर्चा में रही, कह रहे हैं कि ये किस राज्य में स्थित है? कह रहे हैं हाल ही में जो जूकू घाटी है जो बहुत चर्चा में रही है किस राज्य में स्थित है? तो जानते रहिए कि ये जूकू जो घाटी है ये स्थित है ये आपका नागालैंड में, और नागालैंड देखिए है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में सरकार ने सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के अवसर पर इसे किस दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो याद रखिएगा सुभाष चंद्र बोस की 25वीं जयंती के अवसर पर आ, सरकार ने जिस दिवस को जो मनाने की घोषणा जो की है वो है पराक्रम दिवस। तो पराक्रम दिवस देखिए ऑप्शन नंबर ए में है, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है सुभाष चंद्र बोस की एक सौ पच्चीसवीं जयंती के अवसर पर इस, इस दिन को पराक्रम दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है। फिर देखिए आ जाएंगे ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इनमें से किस राज्य सरकार ने वन स्कूल वन आईएएस योजना शुरू की है? तो जानते रहिएगा ये जो हमारा जो इसका जो आंसर होगा वो होगा केरल। इतना याद रखिएगा केरल, केरल, केरल राज्य की सरकार ने याद रखिएगा वन स्कूल वन आईएएस योजना की शुरुआत की है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ 25 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 2020 से 21 सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का खिताब किसने जीता? I repeat 2020 से 21 के बीच में जो हुई थी सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, इसको किसने जीता है? तो जानते हैं इसको जो जीता है वो जीता है, याद रखिएगा तमिलनाडु ने। तो तमिलनाडु ने 2020 से 21 सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी को जीता है और तमिलनाडु देखिए ऑप्शन नंबर ए में है, तो हमारा ए नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे 26 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि रतले पनबिजली परियोजना चर्चा में रही, यह किस नदी पर निर्मित की जा रही है? तो याद रखिएगा रतले पनबिजली परियोजना जो हाल ही में चर्चा में रही है, ये जिस नदी पर निर्मित की जा रही है वो है चिनाब नदी, और चिनाब देखिए ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा ए नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारतीय रेलवे ने देश की सबसे लंबी ट्रेन वासुकी चलाकर नया कीर्तिमान स्थापित किया जिसकी लंबाई है। तो कह रहे हैं कि जो भारतीय रेलवे ने देश की सबसे लंबी ट्रेन जिसका नाम क्या है वासुकी, इसको जो चलाकर एक कीर्तिमान एक रिकॉर्ड बना दिया है, तो कह रहे हैं इस ट्रेन की लंबाई कितनी है? तो याद रखिएगा इस ट्रेन की जो लंबाई है वो है तीन दशमलव पाँच किमी, मतलब साढ़े तीन किलोमीटर है। और तीन दशमलव पाँच किमी की बात देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, तो हम यहाँ पे बी नंबर को क्लिक कर देंगे। फिर देखिए आ जाएंगे ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि न्यायमूर्ति पंकज मिथल ने किस उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली? तो याद रखिएगा न्यायमूर्ति पंकज मिथल ने जिस उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है वो है जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय। और जम्मू कश्मीर लद्दाख उच्च न्यायालय की बात ऑप्शन नंबर ए में आया है, तो हमारा यहाँ पे ए नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे हम अपना आ जाएंगे ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में मांडू महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो जानते रहिएगा हाल ही में मांडू महोत्सव का जो, जो, जो आयोजन जो किया गया है वो किया गया है मध्य प्रदेश में। और मध्य प्रदेश देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारा सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है मांडू महोत्सव का रिलेशन किससे है? मध्य प्रदेश से। मांडू महोत्सव का जो आयोजन किया गया था वो मध्य प्रदेश में किया गया था। फिर देखिए आ जाएगा थर्टी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इनमें से किसे डब्ल्यू टी ओ विश्व व्यापार, जिसे डब्ल्यू टी ओ का फुल फॉर्म क्या है, विश्व व्यापार संगठन, तो कह रहे हैं इनमें से किसे डब्ल्यू टी ओ जिसे विश्व व्यापार संगठन कहते हैं का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया। तो याद रखिएगा डब्ल्यू टी ओ या विश्व व्यापार संगठन का जिसे नया महानिदेशक जो नियुक्त किया गया है वो हैं नगोजी ओंकोज इविएला, जो कि आए हैं देखिए ऑप्शन ए में आए हैं नगोजी ओंकोजो इवेला, इसलिए हम ए नंबर को यहाँ पे क्लिक कर देंगे। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी वन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 प्रदान किए गए, इसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किस फिल्म को प्रदान किया गया। तो याद रखिएगा Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 जिस फिल्म के लिए जो जिस फिल्म को दिया गया वो दिया गया दिया गया है तानाजी the unsung warrior. और तानाजी अनसंग वॉरियर की बात देखिए ऑप्शन नंबर यहाँ बी में है, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे थर्टी टू नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में प्रकाशित पुस्तक अनफिनिश्ड अ मेमो मेमोर आया है, मेमोयर, ये कह रहे हैं किसने लिखी है। तो याद रखिएगा हाल ही में जो पुस्तक प्रकाशित हुई अनफिनिश्ड अ मेमायर जो नामक जो पुस्तक है इसको जो लिखा है वो लिखा है प्रियंका चोपड़ा जोसन ने। और प्रियंका चोपड़ा जोसन लिखे हैं ऑप्शन नंबर सी में, तो हम सी नंबर को क्लिक कर देंगे। याद रखिए हाल ही में पुस्तक जो प्रकाशित हुई जिसका नाम क्या है अनफिनिश्ड अ मेमायर जो है इसको लिखा किसने है, प्रियंका चोपड़ा जोसन ने। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता। तो जानते रहिएगा ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 के पुरुष एकल का खिताब जिसने जीता है वो है राफेल नडाल। और राफेल नडाल देखिए यहाँ ऑप्शन नंबर बी में, तो हमें यहाँ पे बी नंबर को क्लिक कर देना है। आपको याद रखना है कि ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 के पुरुष एकल का खिताब जिसने जीता है वो कौन है, राफेल नडाल। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के दूसरे संस्करण का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा। तो याद रखिएगा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का दूसरे संस्करण संस्करण का जो आयोजन किया जाएगा वो किया जाएगा कर्नाटक में। और कर्नाटक की बात देखिए ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारा बी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इनमें से कौन सी महिला क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों में दस हज़ार रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी और विश्व की दूसरी महिला क्रिकेटर बन गई हैं? तो कौन है, एक बार फिर से रिपीट कर दे रहे हैं क्वेश्चन, कह रहा है कि इनमें से कौन सी महिला क्रिकेटर क्रिकेटर हैं जिन्होंने क्रिकेट के सभी प्रारूपों में दस हज़ार रन बनाने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी बन गई हैं और साथ साथ विश्व की दूसरी महिला क्रिकेट खिलाड़ी बन गई हैं। तो याद रखिएगा वो जो है वो है मिताली राज। मिताली राज की बात देखिए ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी Thirty six number question क्या कह रहा है कि पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा? तो याद रखिएगा पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में जो देश पहले स्थान पर रहा है वो है जापान। और जापान देखिए आया है ऑप्शन नंबर ए सी में आया है, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि फसल कटाई का त्यौहार मकर संक्रांति को किस राज्य में भोगोली बिहू के रूप में मनाया जाता है? तो याद रखिएगा फसल कटाई का त्यौहार जिसे हम मकर संक्रांति कहते हैं, ये जिस राज्य में भोगोली बिहू के नाम से जाना जाता है वो है असम। और असम की बात देखिए ऑप्शन नंबर ए में आया है, तो हमारा यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए थर्टी एट नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में केंद्र केंद्र सरकार ने वर्ष 2020 के गांधी शांति पुरस्कार की घोषणा की और कह रहे हैं 2020 का यह पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो याद रखिएगा 2020 जो केंद्र सरकार ने जो 2020 के लिए गांधी शांति पुरस्कार की घोषणा की जिसको ये प्रदान किया गया है वह है शेख मुजीबुर रहमान। और शेख मुजीबुर रहमान देखिए आए हैं ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत के पहले कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्राप्तकर्ता कौन बने? तो याद रखिएगा भारत के पहले कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्राप्तकर्ता जो बने हैं वो है मनीष कुमार। और मनीष कुमार देखिए आए हैं ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में, तो हमारे यहाँ पे बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखा जाएंगे हम फोर्टी नंबर और आज का हमारा ये लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से किस देश ने फ्लाई बिग नामक नई एयरलाइंस की शुरुआत की है? तो जानते रहिएगा जिस देश ने फ्लाई बिग नामक नई एयरलाइंस की शुरुआत की है वो है भारत। हमारा भारतवर्ष और भारत की बात देखिए ऑप्शन नंबर ए में है, तो हमारे यहाँ पे A number right right answer हो जाएगा। तो मे भी आपको यहाँ वन बाय वन सारे क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे, जो भी हमने यहाँ पे फोर्टी यहाँ चालीस क्वेश्चन जो हमने डिस्कस किया, अगर सारी चीज़ क्लियर हो रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आप कमेंट जरूर करें कि आपको वीडियो कैसी लग रही है, ताकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो बनाते रहें। तो चलिए आज कितने रखते हैं। Thank you very much for watching this video. Thank you.